Welcome to our channel Civil Inside. तो आज का हमारा टॉपिक है faults. तो हमने इससे पहले अपने लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि हमने faults करा था, faults क्या चीज़ें होती है, तो उसके पैरेलल faults भी होता है। जो हमने पहले जो faults करा था, तो हमने सबसे पहले हमने करा था faults, तो faults हमने कर लिया था। तो अब हम faults करेंगे। ये थोड़ा उसके पैरेलल ही चलता है, बस थोड़ा सा ही फर्क है, तो आप वो देख लेना। तो पहले आप मेरी faults वाली वीडियो देख सकते हैं, या फिर अगर आप faults देख रहे हो तो अब इसके बाद ये वीडियो देख के आप faults देखना। तो हम शुरू करते हैं। A fault is defined as a fracture in the rock along with some definite displacement has taken place. मतलब कि आप देख सकते हैं कि ये मैंने आपको इमेज दिखा रखी है, तो ये आप देख सकते हैं कि फॉल्ट में ये जो हमारी ऐसे लाइन बनी है, फ्रैक्चर आ गया है ना, ये ऐसे फ्रैक्चर आ गया पूरा, ये ऐसे फ्रैक्चर आ गया ना। तो अब ये डिस्प्लेस भी हुआ है, ये थोड़ा सा फ्रैक्चर आया तो थोड़ा सा नीचे को डिस्प्लेस हो गया, थोड़ा सा ऊपर को हो गया, या फिर थोड़ा ये आगे को हो गया डिस्प्लेस। तो वही हमने इसमें बताया कि along with some definite displacement has taken place. तो ये हमारा होता है फॉल्ट। फॉल्ट मतलब ये फ्रैक्चर होता है। तो हम आगे देखते हैं। The movement in a fault is of varying nature. It may be slow, sudden or of recurring type. मतलब कि ये जो हमारे फ्रैक्चर आता है, ये जो हमारे फ्रैक्चर आ रखे, या तो बहुत स्लो होंगे, हल्के हल्के से होते रहेंगे, या फिर एकदम हो सकते हैं। तो वही हमें इसमें बताया हुआ कि मतलब कि फॉल्ट ऐसे आकर हो सकता है। The amount of movement is also highly variable, ranging from few centimetres to several kilometres. मतलब कि ये जो हमारा फॉल्ट अकर होता है जिसमें डिस्प्लेसमेंट होती है, या तो छोटी सी डिस्प्लेसमेंट भी हो सकती है कि सिर्फ सेंटीमीटर्स की डिस्प्लेसमेंट हो, या फिर किलोमीटर तक की भी डिस्प्लेसमेंट हो सकती है, कि मतलब ये बहुत कम भी हो सकती है, बहुत ज़्यादा भी हो सकती है। तो अब हम पढ़ेंगे इसकी टर्मिनोलॉजी की मतलब faults में क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो हम आते हैं faults टर्मिनोलॉजी। तो सबसे पहले हमारा आता है फॉल्ट प्लेन। फॉल्ट प्लेन क्या होता है? The plane splitting the rocks into two blocks along with displacement occurs is known as fault plane. तो आप देखोगे यहाँ पे कि ये देखो, ये जो हमारा एक रॉक हम लेते हैं, रॉक ब्लॉक लेते हैं हम इसे ब्लॉक। तो अब हम देखेंगे ये जो फॉल्ट प्लेन है, जो ये एक, ये एक, ये दो, ये दो हिस्सों में से डिवाइड कर रहा है ना, मतलब कि कट कर रहा है, तो उसे हम बोलते हैं फॉल्ट प्लेन। ये एक इमेजिनरी लाइन ही होती है। तो अब वही जिसमें दो को ही डिवाइड कर रहा है वो फॉल्ट प्लेन हो गया, क्योंकि यहाँ से हमारा ये फॉल्ट अकर हुआ है, ये वाली लाइन हमारी फॉल्ट अकर कर रही है, तो वही हमने फॉल्ट प्लेन की डेफिनेशन बताई है। तो अब होता है हमारा फॉल्ट ट्रेस। और फॉल्ट ट्रेस क्या होता है? It is the line of intersection of fault plane with the ground surface. मतलब ये आप देख सकते हैं कि जो हमारा फॉल्ट ट्रेस होता है वो हमारी ये जो लाइन है ना, ये लाइन, ये हमारी जो ग्राउंड सरफेस है उससे हमारी इंटरसेक्शन करती है, तो उसे हम फॉल्ट ट्रेस बोलते हैं। तो अब आगे आता है हमारा dip and strike of the fault. अब dip and strike of the fault क्या हमारा, the inclination of a fault plane with the horizontal is called dip of fault and the direction of perpendicular the dip direction is the strike of the fault. मतलब कि जो हमारे फॉल्ट प्लेन है, अब आप देखोगे The inclination of fault plane with the horizontal, जो हमारी हॉरिजॉन्टल के साथ इंक्लिनेशन हुई है उसे तो हम बोलेंगे डिप और dip fault, dip of fault, ठीक है। और जो हमारी स्ट्राइक होती है वो हमारी परपेंडिकुलर होती है डिप डायरेक्शन होती है। जैसे ये देखो अब ये इधर है ना, अब ये देखो ये जो ऐसे लाइन है, ये देखो अब डिप इस तरह को हुई है तो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ऐसे लग जाएगा। तो ये जो हमारा, ये हमारी स्ट्राइक होगी और ये हमारा डिप हो गया इसमें, ठीक है ना। तो ये हमारा डिप हो गया। तो ये था इसमें dip and strike of the fault, ये आप पढ़ सकते हैं इसमें आराम से। तो ये जो मैंने भी आपको इमेजेस दी है ना, मैंने बहुत अच्छे से बुक्स वगैरह से ढूंढी और ये मेरा जो डेटा है वो भी अच्छे से मैंने बुक से ढूंढा है। तो आप इस पे रिलाई कर सकते हैं कि मतलब आप इसे पढ़ सकते हैं, अच्छे से याद भी कर सकते हैं। आप कोई भी आंसर्स में लिखोगे अपने पेपर्स वगैरह में तो कोई भी टीचर गलत नहीं करेगा, और ये डायग्राम बनाओगे तो और अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। और हम आगे देखते हैं हेड। अब हेड क्या होता है? It is the angle which a fault plane makes with a vertical. अब आप देख सकते हैं कि जो हमारे ये एंगल बना है, ये देखो ये angle which makes with a vertical है ना, ये वर्टिकल के साथ, ये देखो ये जो वर्टिकल हमारे साथ बना है ना, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल है ना कि ये वाला, ये वाला, ये देखो वर्टिकल के साथ जो हमारा बना है ना फॉल्ट प्लेन का, तो उसे हम कहते हैं हेड। तो ये आप समझ गए ना हेड क्या होता है। तो अब आगे बढ़ते हैं wall. Each of the two blocks of the rocks separated by a fault plane, ठीक है, वो मैंने आपको पहले बताया था। इस टर्म एज अ वॉल। जो हमारे टू ब्लॉक्स जो हमारे सेपरेट होते हैं ना ब्लॉक्स को, उसके बाद वॉल कहना शुरू कर देते हैं। जब हमारे फॉल्ट प्लेन की वजह से, ये फॉल्ट प्लेन की वजह से जब हमारा दो ब्लॉक्स में हमारा कन्वर्ट हो जाता है, एक दो, हम इसे वॉल कहना शुरू कर देते हैं। The block will rest over the other is called the hanging wall while the underlying block is called the foot wall. आप देख सकते हैं कि जैसे ये ऐसे कटा है तो अगर आप देखोगे ये तो वैसे अभी हॉरिजॉन्टली में था, अगर ये वर्टिकल होती तो ये कुछ ऐसे ही होती। तो यहाँ से जैसे ये कटा है, ऐसे फॉल्ट कटा है, तो ये वाला तो हमारा देखो फुटबॉल हो गया, ये हमारा ये फुटबॉल हो गया, ठीक है। और जो हमारी हैंगिंग वॉल है वो हमारे इससे ऊपर वाली हो जाएगी, क्योंकि rest over the other is called the hanging wall while the underlying block is called the foot wall. देखो ये एक ऐसे फॉल्ट पड़ा है, ये पूरा एक 3D photo है, तो इसमें फॉल्ट पड़ा है। तो आप देखोगे ये तो फुटबॉल हो गया, ठीक है ना, फुटबॉल है, फुटबॉल नहीं फुटबॉल है, ध्यान से सुनना, फुटबॉल देख भी सकते हो, फुटबॉल है। तो आप देखोगे कि इस रॉक पे, मतलब इस वॉल पे ये वाली वॉल लाई कर रही है, है ना। तो मतलब कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा डिप्स है ना, तो मतलब ये वाला वेट थोड़ा इधर को जाएगा, तो ये फुटबॉल होगी, ये हैंगिंग वॉल होगी। तो हैंगिंग वॉल क्या होती है, तो रेस्ट करती है। तो थोड़ा कंफ्यूजन सा ये है थोड़ा, आप ध्यान से इसको पढ़ना। तो अब आगे हम करते हैं up throw side. Of the two blocks of a fault, the one which moves up with respect to the other is called up throw side. मतलब कि जैसे अब ये वाला अगर ऊपर को होता है, अब ये वाला अगर ऊपर को वॉल गई है तो उसे हम अप थ्रो साइड बोल देते हैं ब्लॉक की, तो वो था अप थ्रो साइड। ये बहुत ही ईजी है। अब डाउन थ्रो तो इसका ऑपोजिट ही हो गया। तो डाउन थ्रो साइड क्या होता है, of the two blocks the one which moves down with respect to the other is called the down throw side. तो वही डाउन थ्रो साइड वो नीचे वाली होगी, मतलब ये ऊपर को गया है तो वो नीचे को आएगा तो वो डाउन थ्रो होगी।
तो हम आगे बढ़ते हैं throw. The total vertical displacement in a fault is known as the throw of the fault. देखो थ्रो ये होता है वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट, देखो हॉरिजॉन्टल ये होता है, वर्टिकल ये होता है। अब जो यहाँ से यहाँ तक की डिस्प्लेसमेंट हुई है उसे हम थ्रो बोलते हैं, ठीक है ना। और दो हीव होती है, the total horizontal displacement in a fault is known as the heave of the fault. तो हीव हमारी हॉरिजॉन्टल होती है, आप देख रहे हो ना, ये हमारी होती है, देखो थ्रो होगी ये, और ये हमारी होगी हीव डिस्प्लेसमेंट, ठीक है ना। ये आप समझ रहे हो ना, ये इजी इजी है, आपको याद करने पड़ेंगे, ये आपको डायग्राम में सिंपली आपको पता चल रहा है। तो अब आगे बढ़ते हैं स्लिप। अब स्लिप क्या होता है? Slip of fault is defined as relative displacement of two points which were initially against each other. अब देखोगे, देखो ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट पहले जुड़े हुए थे, है ना। अब जो इससे ये रिलेटिवली आया, जो ये इतना ये डिस्प्लेस हुआ है, इसे हम स्लिप बोल देते हैं। देखो थ्रो तो वर्टिकल हो गया, ही हमारा हॉरिजॉन्टल हो गया, जो हमारा रिलेटिवली आता है वो हमारा स्लिप आता है, जो इस पॉइंट और इस पॉइंट से हम रिलेटिव देखते हैं। तो अब आगे हमारा आता है fault zone. When a fault plane is not distinctly marked, rather it is replaced by zone of crushing, it is termed as fault zone. देखो इसका कोई डायग्राम तो नहीं है, तो आपको सिंपली याद करना पड़ेगा। और फॉल्ट ब्रेसिया, फॉल्ट ब्रेसिया क्या होता है? Sometimes during intense faulting the rocks get badly crushed. The angular fragments thus formed along the fault zone constitute fault breccia. मतलब कि आप देख सकते हैं जब ये एकदम बहुत ज्यादा ही फॉल्टिंग अकर होती है तो हमारे ना रॉक्स छोटे छोटे पीसेस में आते हैं, जैसे ये छोटे छोटे नहीं छोटे छोटे पीसेस में आता है। The angular fragment thus formed along the fault zone constitute fault breccia. तो ये जो हमारे यहाँ पे फॉल्ट जोन के पास पास होते हैं उसे हम फॉल्ट ब्रेसिया बोल देते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, गॉज क्या होता है? The crushing of rock along the fault plane may at time result in the formation of finely pulverized clay known as gouge. अब आप देख सकते हैं गॉज है। The crushing of rock along the fault plane, मतलब कि फॉल्ट प्लेन में जब हम क्रशिंग करते हैं तो ये जो ये चीज आ गई ना, ये वाली, ये जो चीज है, ये जो मैं इस पे मार्क कर रहा हूँ बैक के जो साइड पे है, इसे हम क्ले कह देते हैं। वही हमारी होती है गॉज होती है, जो पल्वराइज क्ले हमारी निकलती है वही होती है हमारी गॉज। तो अब अगला होता है हमारा स्लिकन साइट्स। स्लिकन साइट्स क्या होती है? The moving blocks in a fault causes a lot of scratching one on another along the fault plane. वो आपको पता ही है कि अगर ये ऐसे एक रॉक है, ये मतलब कि ऐसे को बन रहा है, तो ये जो हमारा ऊपर से नीचे आया तो ये तो फिर उसे तो स्क्रैच होंगे दोनों से। तो as a result sometimes striations और grooves are produced. Such striated surfaces produced by faulting is called slickensides. मतलब ये कभी कभी ये अच्छे से नहीं कटते, तो ऐसे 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 भी कट जाते हैं, तो उसे हम कह देते हैं स्लिकन साइट्स। तो हम आगे करते हैं। अब हम आते हैं क्लासिफिकेशन पे, faults क्लासिफिकेशन। ये भी थोड़ी 4-5 तरह की क्लासिफिकेशन होती है, आपको सब याद करनी पड़ेंगी। तो अब सबसे पहले हम करते हैं, देखो फर्स्ट है हमारा on the basis of apparent movement of blocks. Apparent movement of blocks.
तो सबसे पहले आता है हमारा नॉर्मल फॉल्ट, फिर उसके बाद आता है रिवर्स फॉल्ट। अब नॉर्मल फॉल्ट क्या होता है? A normal fault is that in which the hanging wall has apparently moved down with respect to the footwall. अब देखो हैंगिंग वॉल जब हमारी नीचे को आती है और फुटवॉल हमारी जब ऊपर को जाती है, फुटवॉल है, फुटवॉल जब हमारी ऊपर को जाती है तो उसे हम नॉर्मल फॉल्ट बोल देते हैं। रिवर्स फॉल्ट में क्या होता है, जब हमारी हैंगिंग वॉल ऊपर को जाती है और फुटवॉल हमारी जब नीचे को आती है उसे हम रिवर्स फॉल्ट बोल देते हैं। तो ये था moved with respect to the footwall. तो ये था हमारा दोनों में फर्क, नॉर्मल फॉल्ट और रिवर्स फॉल्ट में। इसका देखो अंदर का क्या कॉज है कि ऊपर नीचे जाने का, वो इंटेंसिटी पे मैटर करता है, क्या इंटेंसिटी के साथ लगता है, कहीं ऊपर से लगता है कोई नीचे से लगता है, वो आप इस पे डिपेंड करता है। तो नॉर्मल और रिवर्स में ये था फर्क। अब हम आते हैं on the basis of dip of the fault. अब डिप में क्या होता है, देखो high angle fault, those faults in which the fault plane dips steeply at angles more than 45 degree. अब देखो कि ये 45 डिग्री से ज्यादा भी डिप कर रहा है, है ना, तो 45 डिग्री से ज्यादा में डिप कर रहा है, कुछ 90 से थोड़ा सा कम हो गया, जैसे 90 तो ऐसे स्ट्रेट हो गया है ना, 45 कुछ ऐसा का हो गया, तो मतलब ये कुछ हमारा 80 टू 85 डिग्री हमारा ये डिप आ रहा है, तो उसे हम हाई एंगल फॉल्ट बोल देते हैं, जो हमारा 45 डिग्री से ज्यादा होता है। तो जो लो एंगल फॉल्ट होता है, देखो लो एंगल फॉल्ट में हमारा 45 डिग्री से कम होता है। देखो those faults in which the fault plane dips gently at angles less than 45 degree, तो जो हमारा 45 डिग्री से हमारा कम होता है उसे हम लो एंगल फॉल्ट बोल देते हैं। बहुत ही इजीली याद करने वाली चीज है, एक याद करो दूसरा उसका ऑपोजिट होएगा, तो बहुत ही इजी है, इसमें तो आपके फुल मार्क्स आने चाहिए जब आप ये कर रहे होगे पेपर में। तो अब हम उसके बाद आते हैं on the basis of attitude of the fault. अब एटीट्यूड ऑफ the fault में क्या आता है, देखो dip fault, strike fault, oblique fault. अब डिप फॉल्ट में क्या आता है, it is the fault in which strike of the fault is along the dip direction of the beds. आप देख सकते हैं डिप डायरेक्शन है ना, जैसे ये डिप हुई है तो ये डिप डायरेक्शन में ही हो रहा है। देखो ये हमारा ये डिप है, ये वाला हमारा डिप है, है ना, तो इसी डायरेक्शन में फॉल्ट अकर हुआ है, तो उसे हम डिप फॉल्ट कहते हैं। अब जो स्ट्राइक फॉल्ट होता है, is the fault in which the strike of fault is along the strikes of the beds. वही मतलब होता है कि अब ये डिप फॉल्ट हमारा एकदम ऐसे होगा, स्ट्राइक उसके परपेंडिकुलर होता है, तो आप देख सकते हैं डिप का ऐसे हुआ, फॉल्ट ऐसे अकर हो गया, क्योंकि स्ट्राइक का वही होता है ना जो हमारी डिप का परपेंडिकुलर होता है। जो स्ट्राइक तो अब हमारा ये है, स्ट्राइक के ही हमारे बेड के होता है, स्ट्राइक ऑफ the beds भी हमारा फॉल्ट अकर कर रहा है, तो ये फॉल्ट हमारा ऐसे अकर कर जाता है। देख सकते हैं ना आप डायग्राम में अच्छे से हुआ है। और जो ऑब्लिक फॉल्ट होता है, ऑब्लिक फॉल्ट में हमारा in which strike the fault is neither long dip और नॉन स्ट्राइक, मतलब ये दोनों के बीच में चला होता है। देखो आप देखोगे कि ये बीच में चला है, देखो ना ही ये ऐसे डिप में भी आ रहा है, ना ही ऐसे फॉल्ट में भी आ रहा है, कुछ ऐसे टेढ़े को जा रहा है, है ना, तो इसे हम ऑब्लिक फॉल्ट कह देते हैं। हम आगे बढ़ते हैं on the basis of slip of the fault, है ना। पहले आपने क्या करते हैं एटीट्यूड ऑफ the fault, अब हम स्लिप ऑफ the fault करते हैं। अब देखो स्लिप फॉल्ट में आप देखो डिप स्लिप फॉल्ट जो हमारे होते हैं, those in which net slip is in direction of the dip, मतलब कि सेम टॉपिक है, रिलेटेड है बस सारे एक दूसरे से। तो अब देखो कि डिप स्लिप में क्या होता है, जो हमारी नेट स्लिप होती है वो डायरेक्शन ऑफ डिप में होती है। देखो ये डिप की डायरेक्शन है ना, तो इसे हम डिप स्लिप फॉल्ट करते हैं। अब स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट क्या होती है, वही होता है कि net slip in the direction of strike of the fault. जो हमारी स्ट्राइक होती है उसकी ये नेट स्लिप, ये देखो ये नेट स्लिप ये होगी, ये डिप की होती है, डिप से परपेंडिकुलर हमारी नेट स्ट्राइक होती है तो स्ट्राइक की नेट स्लिप। और ऑब्लिक स्लिप फॉल्ट क्या होता है, वही हमारा नेट स्लिप जो हमारी होती है ऑब्लिक में। ये मैंने डायग्राम सेम ही डालना पड़ा क्योंकि इसमें आप दिखा सकते हैं, इसमें आप नहीं दिखा सकते ये चीजें, तो ये सेम आप इसमें निकाल सकते हो। ऑब्लिक फॉल्ट में हमारा क्या होता है, oblique slip fault, total net slip, जो कि हमारी ना ही हमारी स्ट्राइक पे आती है ना ही हमारी डिप में आती है, जो बीच बचा ले आती है। तो हम आगे बढ़ते हैं। On the basis of general pattern of the faults, ये थोड़ा अच्छा बेसिस है, मतलब क्लासिफिकेशन इस पे अच्छी होती है। 6 पॉइंट्स आएंगे इसके, अच्छे से सुनना क्या होता है। तो सारे एक तरह की है, कोई फर्क नहीं है, बस नाम ही याद करना है आपको, सब सेम है, नाम से आपको समझ आएगा। तो रेडियल faults, अब रेडियल faults क्या है, it is the combination faults arrange in radial manner. देखो रेडियल मैनर में अरेंज है, ये कैसे, ऐसे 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 और ये ऐसे, मतलब रेडियल में मैनेज है, मतलब ये कुछ हॉच पॉच सा नहीं हो रखा कि कोई एक ऐसे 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 फॉल्ट आया, ऐसे आया, नहीं आया, सारे अच्छे से रेडियली हमारे फॉल्ट चक्कर होते हैं, तो उसे हम रेडियल faults कहते हैं। अब इनिक्लियन faults क्या होते हैं, इनी क्या बोलते हैं इसको हम, एनिक्लियन faults, एनिक्लियन faults बोलते हैं हम इसे। ये combination fault will develop overlap, मतलब जैसे एक फॉल्ट आया उसके ऊपर, फिर उसके ऊपर, फिर उसके ऊपर, उसे हम एनिक्लियन faults बोलते हैं। तो वो हमारा होता है जब एक के ऊपर एक faults हमारे आते हैं, ओवरलैप होता है। देखो ओवरलैप, ये वर्ड ओवरलैप आता है। तो अब थर्ड बी हो गया हमारा, अब सी करते हैं पैरेलल faults. अब पैरेलल faults क्या होता है, set of faults having the same dip and strike. देखो नाम से समझ आ रहा है ना, रेडियल में ये हो गया, चलो ये वर्ड आपके लिए नया था एनिक्लियन। अब पैरेलल faults, पैरेलल का मतलब पता ही चल गया, अब ये जो faults हमारे पैरेलल होंगे। अब डायग्राम में आपको अच्छे से समझ आ ही रहा है कि हमारे पैरेलल faults तो क्या ही होते हैं। तो अब ये मुझे आपको ज्यादा समझाने का मतलब है नहीं, मतलब आप समझ सकते हैं। Set of faults having the same dip and strike, तो हमारे पैरेलल faults हो गए। तो हमारे आता है स्टेप faults. अब जो हमारे स्टेप faults क्या होते हैं, स्टेप faults होते हैं combination of parallel faults in which the beds are thrown into step like arrangement. देखो ये faults आया ना, तो ये जो बेड है, ये वाला जो हमारे बेड है, देखो स्टेप्स की तरह नीचे नीचे आ गया फॉल्ट की वजह से। यहाँ से इतना फॉल्ट अकर हुआ, फिर इससे इतना अकर हुआ, इससे इतना हुआ, यहाँ से इतना, यहाँ से इतना, तो ये हमारे बेड स्टेप्स की तरह नीचे आ गए ना, तो उसे हम बोल देते हैं स्टेप faults. अब पेरिफेरल faults क्या होता है, पेरिफेरल faults में हमारा क्या होता है, देखो ये सर्कुलर में आ जाता है। देखो it is set of arcuate faults, मतलब आर्क की तरह वो होते हैं, डेवलप होते हैं। जैसे ये आर्क, ये आर्क, ये आर्क, ये आर्क, ये आर्क, ये क्या कर देते हैं, एक सर्कल टाइप सब बना देते हैं, enclosing a more or less circular area, है ना। आर्क देखो ऐसे होती है, सॉरी ऐसे को होती है ना आर्क, वही आर्क आर्क बनते बनते एक पेरिफेरल शेप बन जाती है, तो उसे हम पेरिफेरल faults कह देते हैं। आपको ये पढ़ सकते हैं आप, which are raised in a peripheral manner enclosing a more or less circular area. मैं तो आपको मतलब समझाऊंगा, आपको जो इंग्लिश पढ़नी है वो आपको वीडियो से पढ़नी है, आप जो सुनोगे वो उसका मतलब सुनोगे। तो अब हम आगे करते हैं हॉर्स्ट एंड ग्रेबन। अब हॉर्स्ट एंड ग्रेबन क्या होता है, थोड़ा सा मुश्किल होता है, मुश्किल नहीं मतलब थोड़ा सा लंबा है पढ़ने वाला, उसमें तो आपको नाम से सब कुछ समझ आता है, इसमें आपको समझना पड़ेगा। अब horst is a combination of two normal faults occurring in such a manner that the side blocks have moved down with respect to the central block, resulting in the formation of raised land mass. समझ रहे हो ना आप? देखो डायग्राम से आप सब कुछ समझ सकते हो। अगर आप वीडियो देख रहे हो, सुन भी रहे हो और वीडियो देख भी रहे हो ढंग से, तो आप देख सकते हो कि जब हमारे जो फॉल्ट हमारा अकर होता है, देखो जो सेंटर में जैसे ये एक सिंपल ऐसे एक रॉक था, ठीक है ना, अब ये ऐसे ये बेड था इसका, ये सारा ये ब्लैक ब्लैक जो ये है ना, ये सारा बेड था। अब जो हमारा फॉल्ट अकर हुआ, एक यहाँ से हुआ, एक यहाँ से हुआ, अब ये वाला भी नीचे को सरक गया और ये वाला भी नीचे रख गया, लेकिन ये वाला यहीं पे रह गया, उसे हम हॉर्स्ट कह देते हैं। अब आप देख सकते हैं डायग्राम में सेम। अब जो हमारा ग्रैबन होता है, ग्रैबन इसका ही ऑपोजिट होता है। ये देखो अब ये चीज है, अब जैसे ये दोबारा से हमारा ये बेड सब बन गया ना, ब्लैक वाला ये बेड है हमारा, अभी जो बेड बना है, जो हमारा बेड बन गया ना, और जो हमारा फॉल्ट अकर होता है, एक ऐसे हुआ एक ऐसे हुआ, इसमें ये वाले नीचे नहीं गए, सिर्फ ये एक वाला नीचे गया, जो नीचे गया तो वो कुछ ऐसे को बन जाएगा, उसे हम ग्रैबन कहते हैं। अब आप इसकी इंग्लिश पढ़ोगे तो graben is also combination of two normal faults but occurring in such a way that the central block has moved down with respect to the side blocks, resulting in the formation of a trough. ये इसमें ट्रफ बन जाता है, है ना, इसमें क्रैश बन गया, वही बात होगी ना जो मैंने आपको folds में भी समझाया था, और वही faults में भी आ गया। मतलब कि ग्रेबन होता है जब ये नीचे को आ जाए, और फॉल्ट हॉर्स्ट में होता है जब ये ऊपर को रह जाए, हुआ नहीं है ये रह जाए, ये नीचे को आ जाए, ठीक है ना, तो इसमें ये फर्क होता है। तो हम आते हैं फॉल्ट कॉसेज में। देखो फॉल्ट कॉसेज जो हमारे होते हैं ना, faults हमारे सिर्फ टेक्टोनिक कॉसेज होते हैं, faults हमारे सिर्फ टेक्टोनिक कॉसेज की वजह से आते हैं, नॉन टेक्टोनिक नहीं। देखो faults में हमारे टेक्टोनिक भी आते हैं और नॉन टेक्टोनिक भी आते हैं। तो जब हमने faults में करा था उसमें नॉन टेक्टोनिक में हमने स्लाइडिंग करा था, देखो लैंडस्लाइड्स करा था, क्रीपिंग करा था, है ना, तो उसमें तो वो चीजें आ गई थी, लेकिन इसमें ये चीजें नहीं आती। फॉल्ट हमेशा हमारी टेक्टोनिक कॉसेज होते हैं, जो कि होते हैं विद इन the body होती है, जो कॉसेज जो अर्थ क्रस्ट से रिलेटेड होती है। तो देखो इसमें ज्यादा आपको समझाने की जरूरत नहीं है मुझे, अगर आपने faults की वीडियो पढ़ी है तो सेम मैंने वही सारे टॉपिक्स है, faults वाले ही टॉपिक है ये, तो कॉसेज सेम होते हैं, मतलब कि जो faults के कॉसेज है वही हमारे faults के भी कॉसेज है। तो among the tectonic causes may be listed the horizontal compression, horizontal tension, salt domes and vertical movements. अब मैं आपके सारी इंग्लिश एक बार पढ़ देता हूँ, इसमें कुछ समझाने वाला है ही नहीं कुछ, ये सारा बहुत ही इजीली आपको समझ आएगा जब आप सुनोगे या पढ़ोगे।
The first factor, horizontal compression has already been explained in explaining folding caused by it. वही मैंने आपको जो बताया था, मैंने सारा फोल्डिंग में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो वही फोल्डिंग में होता है। बस जब होता है कि when it's extremely intense, है ना, जब ये ज्यादा इंटेंस होता है कॉजिंग एक्यूट रिकम्बेंट faults, मतलब कि एक्यूट शेप में जब हमारे कट जाते हैं तो उसे हम बोल देते हैं फॉल्टिंग, है ना, वो हमारे फॉल्ट कॉज करते हैं। देखो the overlying limb is ruptured, जो ओवरलाइंग लिम्ब होती है जो हमने फॉल्ट में करी, जो लिम्ब हमारी ऐसे होती है वो रप्चर्ड हो जाती है, ऐसे रप्चर्ड हो जाती है, तो वही हमारा फॉल्ट अकर कर देता है। तो अगर हम अगले पॉइंट पर आते हैं, also compression forces within the earth crust are associated with the tensional forces, ठीक है ना। If in one part of the crust there is compression, in the other there will tension. वही मतलब होगा कि अगर एक पार्ट में, जैसे ये ऐसे हमारा रॉक है, अगर एक पार्ट में टेंशन आई है तो दूसरे में कंप्रेशन आएगी, तो वो भी हमारे फॉल्ट अकर करता है। तो अब उसके बाद आता है हमारा, देखो सॉल्ट डोम्स में आता है। अब सॉल्ट डोम्स भी वही होता है, एक्सप्लेन फॉर faults हमारा अच्छे से है कि वो मूव अपवर्ड्स कर देते हैं, जैसे कि ऐसे सिंपल ग्राउंड है तो उसको ऐसे ऐसे अपर कर देते हैं सॉल्ट डोम्स की वजह से। तो वही हमारे इसमें भी faults भी अकर कर सकता है, लेकिन बहुत कम चांसेस होते हैं। The salt move overlying beds. During the process, some of the ruptured blocks may be lifted up and dislocated from the adjacent ones. वही है ना कि बहुत कम हो सकता है चांसेस faults के सॉल्ट डोम से। Similar is the effect of other vertical forces operating within the crust of the earth which results in sinking and rising of the ruptured blocks of the blocks. बस वही है ना कि जो faults के लिए, वही faults के लिए भी है, लेकिन faults में थोड़ा सा ज्यादा होता है, faults में ये चीजें कम होती है सॉल्ट डोम्स वगैरह। लेकिन हमारी जो हॉरिजॉन्टल टेंशन और हॉरिजॉन्टल कंप्रेशन होता है वो faults में भी अकर करती है और faults में भी। तो ये था आज की हमारी वीडियो। आपने इसमें देखो कॉजेस पढ़े, क्लासिफिकेशन पढ़ी 3-4 तरह की बेसिस पे, और एक हमारी टर्मिनोलॉजी पढ़ी। तो ये था हमारा आज का टॉपिक faults. तो अगर आपने, मैं लास्ट में भी बोलता हूँ, अगर आपने Civil Inside को नहीं सब्सक्राइब करा तो आप प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आगे मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस डालूंगा, आपको अच्छे से पढ़ने में भी मज़ा आएगा। तो मैं हर 2 दिन के बाद वीडियोस डालता हूँ, तो आप बेल आइकन भी दबाएं जिससे कि आपको नोटिफिकेशन आ जाए कि मैंने आज वीडियो पोस्ट करी है, तो आप देख लो फटाफट से। Thank you for watching.